अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अगर आप मुस्से जुड़ना चाते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए ताकि वीडियो की चानकारी आप सभी लोगों को मिलती रहे हम चर्चा करेंगे ओपल रतने के बारे में इसको पहनने का क्या लाब ह और कैसे धारन करना है और किस दिन धारन करना है हमें इससे क्या-क्या फाइदे होते हैं अगर आपकी कुंडिली में शुक्र कारक है तो आपको ओपल रतन जरूर पहनना चाहिए ओपल रतन से आपको बहुत एक सुख सुविदा मिलेगी ये रतन काफी आकरशक रतन माना ज चाहिए इससे उनको बहुत सारे फाइदे देखने को मिलेंगे अगर आपके विवाहिक जीवन में दिक्कते हैं उनको भी इस रत्न को जरूर पहनना चाहिए इससे आपका विवाहिक जीवन सुख में होगा क्योंकि शुक्र को बहुत महत्पूर स्थान दिया गया है तो ये रत्न आपको धन छेत में सफलता दिलाता है इस रत्न को चांदी में ही धारन किया जाता है और इस रत्न को सुक्रवार के दिन धारन किया जाता है इसको धारन करने से आखों से संबंधित प्रॉबलम ही दूर होती है इसको धारण करने से पहले गंगा जैसे इसे सुद्ध कर ले और इसे धूब दीब दिखा कर ही धारण करें इसको आप मिडिल फिंगर में पहन सकते हैं इसे पहनने से आपको शुक्र के अच्छे रिजर्ट देखने को मिलेंगे तो दोस्तों कैसी लगी मेरी जानकारी अगर अच्छी लगी तो वीडियो लाइक करें शेयर करें मुझसे चुणने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तो फिर मिलेंगे चैमातारी